Hello friends, सबसे पहले आप लोगों को सेवेंटी सेकेंड Republic Day की बहुत बहुत बधाई, मुबारकबाद। आज हम लोग जो है इस वीडियो में सेवेंटी टू जो number है, जो सेवेंटी सेकेंड Republic Day है, तो उसमें सेवेंटी टू जो number है उसके बारे में कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, सेवेंटी टू number है, इसमें आप देखेंगे कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें हम लोग जानेंगे इसके बारे में। सेवेंटी टू में जो दोनों डिजिट है सेवन और टू, दोनों ही क्या है, प्राइम है। पहली बात क्या हो गई, both digits are are prime, ठीक है। उसके बाद आप देखिए कि सेवेंटी टू, उसमें हम लोग सेवेंटी टू को इस तरह से लिख सकते हैं एट इंटू नाइन, ठीक है। सेवेंटी टू को हम लोग एट इंटू नाइन यानी एट और नाइन के प्रोडक्ट के रूप में लिख सकते हैं। तो आप लोग सोचिए कि ये कौन सा बड़ा इंटरेस्टिंग बात हो गया। जी नहीं, अभी हम लोग इसके बारे में जब जानेंगे तो बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें आपको पता चलेंगी। जैसे एट और नाइन दोनों क्या है, कंसेक्यूटिव number है। ये दोनों क्या है, both are consecutive numbers, both are consecutive numbers, ठीक है। उसके बाद आप देखिए कि एट और नाइन दोनों का एच सी एफ क्या होगा, एच सी एफ एट और नाइन का हो जाएगा वन, ठीक है। उसके बाद एट और नाइन दोनों जो है सो आ, इस तरह से हम लोग इसको लिख सकते हैं। एट को हम लोग टू के क्यूब और नाइन को हम लोग थ्री के स्क्वायर के रूप में लिख सकते हैं। तो इसमें कौन सा नया बात हो गया, नया बात है, देखिए एट और नाइन दोनों कंसेक्यूटिव था, यहाँ टू और थ्री दोनों कंसेक्यूटिव number है, ठीक है। यहाँ भी कंसेक्यूटिव का प्रोडक्ट था, यहाँ क्या हुआ, कंसेक्यूटिव number है और उसके ऊपर इंडेक्स है और दोनों का प्रोडक्ट है। उसके बाद एक और चीज़ इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ जो बेस है टू बेस है और यहाँ ये टू इंडेक्स हो जा रहा है, एक्सपोनेंट इंडेक्स एक ही चीज़ है। यहाँ जो बेस है यहाँ इंडेक्स हो जा रहा है, एक्सपोनेंट हो जा रहा है, पावर हो जा रहा है, है ना। तो गजब का इंटरेस्टिंग बात है। और इसका जो है प्रोडक्ट क्या होगा, सेवेंटी टू, ठीक है। इस दोनों number का भी एच सी एफ वन आएगा। यहाँ जो है एट और नाइन का भी वन आ रहा था और इस दोनों का भी वन आएगा। उसके बाद टू और थ्री दोनों क्या है, दोनों ही प्राइम number है। सेवेंटी टू में हाँ क्या था, सेवन और टू प्राइम था और यहाँ टू और थ्री दोनों प्राइम है। एट और नाइन दोनों कंपोजिट है, ठीक है। इसके बाद हम लोग थोड़ा आगे देखते हैं। ये सेवेंटी टू जो इसमें डिजिट है सेवन और टू, तो सेवन डिजिट जो है सेवन उसके जस्ट बाद आता है एट, ठीक है। सेवन के जस्ट बाद एट आता है, यानी सेवन और टू जो दोनों डिजिट है उन दोनों को अगर हम लोग जोड़ेंगे तो नाइन होगा, है ना, यानी sum of both digit is equal to nine. और हम लोगों ने यहाँ क्या लिखा है, एट इंटू नाइन, सेवन के जस्ट बाद वाला नंबर और इन दोनों का सम और उस दोनों का प्रोडक्ट सेवेंटी टू होता है। ये भी एक इंटरेस्टिंग बात है। तो ये कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें थी सेवेंटी टू के बारे में। अगर आपको सेवेंटी टू के बारे में कुछ और इंटरेस्टिंग चीज़ें पता हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा। एक बार फिर से आप लोगों को गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं, मुबारकबाद, बधाइयाँ। Jai Hind, Jai Bharat.